हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे आप trend reversal को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यानी यहाँ पे आप trend reversal को आसानी से सिर्फ कुछ मिनटों में अगर आप चार्ट को एक बार देखोगे तो आपको ईजिली पता चल जाएगा कि यहाँ से trend reversal होने वाला है या फिर नहीं होने वाला। यहाँ पे जो हम trend reversal को आइडेंटिफाई करेंगे based on same bottom and same top candles, मतलब अगर मल्टीपल कैंडल आपका सेम बॉटम बना रहा है उसके बेसिस पे हम trend reversal को आइडेंटिफाई करेंगे, या फिर मल्टीपल कैंडल अगर सेम टॉप बना रहा है उसके बेसिस पे यहाँ पे हम trend reversal को आइडेंटिफाई करेंगे। और इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है ये भी यहाँ पे हम समझने की कोशिश करेंगे, और इसका इम्प्लीमेंटेशंस कब करना है और कब इम्प्लीमेंटेशंस नहीं करना है वो भी आपको सीखना जरूरी है, और इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पे सब कुछ मैं आपको डिटेल से बताने जा रहा हूँ। चलिए चार्ट पे चलते हैं और इसको सीखते हैं और समझते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे चलते हैं और देख सकते हैं ये आपका निफ्टी का डेली चार्ट है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों को टाइम फ्रेम का क्वेश्चन आ रहा होगा, तो यहाँ पे आप इसको डेली टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं, आप इसको आवरली में भी कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे एक्यूरेसी पे थोड़ा सा सवाल आ जाएगा, एक्यूरेसी थोड़ा सा कम हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे हम डेली पे इसको इंप्लीमेंट करना चाह रहे हैं। और इसके बेसिस पे आप शॉर्ट टर्म ट्रेंड आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उसके बेसिस पे आप चाहो तो स्विंग ट्रेडिंग या फिर पोजिशनल ट्रेड ले सकते हो। अब यहाँ पे आपको क्या फाइंड करना है, यहाँ पे आपको फाइंड करना है कि मल्टीपल कैंडल, दो या दो से ज़्यादा कैंडल आपका सेम टॉप बना रहा हो या फिर सेम बॉटम बना रहा हो। यहाँ पे अगर आप चार्ट को देखोगे तो इस दो कैंडल पे आपको फोकस करना है। इस दो कैंडल को देख सकते हैं आपका क्या बना रहा है, ये दो कैंडल आपका सेम टॉप का फॉर्मेशन कर रहा है। और यहाँ पे आपको कुछ कंडीशन पे ध्यान देना, अगर सेम टॉप का फॉर्मेशन हो रहा है तो उससे पहले क्या होना चाहिए, उससे पहले अप ट्रेंड होना चाहिए, अप ट्रेंड के बाद सेम टॉप बनना चाहिए। अगर डाउन ट्रेंड के बाद सेम टॉप बनता है तो उसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, उससे पहले अप ट्रेंड होना चाहिए, अप ट्रेंड है उसके बाद आपका सेम टॉप का फॉर्मेशन किया। और इसका इंपॉर्टेंस और कब बढ़ जाता, अगर ये टॉप आपका रेसिस्टेंस लेवल के पास फॉर्म होता है तब इसका इंपॉर्टेंस और ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। तो यहाँ पे दो कैंडल ने सेम टॉप बनाया और यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका 17,800 के लेवल पे था, जो कि आपका उस टाइम पे रेजिस्टेंस के रूप में भी काम कर रहा था। यानी यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल के पास सेम टॉप बना, इसका इंपॉर्टेंस और ज़्यादा बढ़ गया। और यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलेगा, reversal देखने को मिलेगा। जैसे हम सेम टॉप देखें दो कैंडल, उसके बाद हम reversal को प्ले कर सकते हैं। अगला कैंडल ओपन होते ही यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ जा सकते हैं, यानी यहाँ पे हम एंट्री ले सकते हैं।
सेल साइड की तरफ। एसएल जो इसका हाईएस्ट पॉइंट है वो हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट जो प्रीवियस लोएस्ट पॉइंट है उसको हम टारगेट के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके बेसिस पे आप ऑप्शंस में भी ट्रेड ले सकते हैं। आप जहां पे भी ट्रेड लियो सोलह सत्रह छः सौ, सत्रह छः सौ के पुट ऑप्शंस को बाई कर सकते हैं, क्योंकि आप नीचे साइड की तरफ जा रहे हैं और उसके बाद इस लेवल करीब आते हैं आप यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लो। यहाँ पे इंट्राडे ट्रेड नहीं ले सकते हो आप, पोजिशनल ट्रेड ले सकते हो या फिर स्विंग ट्रेडिंग अगर आप करते हो तो वहाँ पे ट्रेड ले सकते हो। तो देख सकते हो कितनी आसानी से हमने सेम टॉप के जरिए reversal को आइडेंटिफाई कर लिया। उसके बाद प्राइस नीचे आया, फिर यहाँ पे देखिए लगभग आपका ये सेम बॉटम का फॉर्मेशन किया। यहाँ पे क्या हो रहा है, दो कैंडल सेम बॉटम का फॉर्मेशन कर रहा है। अब यहाँ पे इसके पीछे का साइकोलॉजी भी आपको समझना, पहले मैं बॉटम बता देता हूँ फिर हम दोनों के साइकोलॉजी को समझेंगे एक साथ, फिर आपको ज़्यादा समझ में आएगा। प्राइस यहाँ से गिर रहा, यानी जब सेम बॉटम का फॉर्मेशन कर रहा उससे पहले प्राइस का आपका डाउन ट्रेंड होना चाहिए। टॉप में प्राइस अप ट्रेंड और जब बॉटम बना रहा हो प्राइस आपका डाउन ट्रेंड होना चाहिए। क्लियर है? दोनों कैंडल ने सेम क्या बनाया, बॉटम बनाया। अब यहाँ पे देखिए ये सेम बॉटम कहाँ पे बना, लगभग आपका 15,600 के आसपास बना, मतलब एक साइकोलॉजिकल लेवल है उसके आसपास बना। और उसके बाद यहाँ से आपका प्राइस reversal दिखाया है, यानी जैसे यहाँ पे सेम बॉटम का फॉर्मेशन हुआ हमें क्या आइडिया लग गया कि प्राइस यहाँ से reversal दिखाएगा, मार्केट गिर रहा मतलब प्राइस यहाँ से अपसाइड की तरफ जाएगा। और अगला कैंडल ओपन होते ही यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एंट्री लेंगे बाई साइड की तरफ। और ऑप्शंस में चाहो तो यहाँ पे आप 16,000 के कॉल ऑप्शंस को बाई कर सकते हो। और हमारा प्रॉफिट बुकिंग कहाँ पे होगा, अगला जो भी रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक कर लेंगे, यानी लगभग यहाँ से 800 पॉइंट ऊपर हमारा प्रॉफिट बुकिंग होगा। उसके बाद देखिए मार्केट आपका लगभग एक दो तीन चार, चार ट्रेडिंग सेशंस में इसने लगभग 800 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया। तो इस तरीके से आप सेम टॉप और सेम बॉटम को आइडेंटिफाई करके reversal को प्ले कर सकते हैं और आप चाहो तो ऑप्शंस में ट्रेड कर सकते हो या फिर फ्यूचर्स में भी ट्रेड कर सकते हो। अब इन दोनों के पीछे साइकोलॉजी क्या है, यहाँ पे देखिए प्राइस आपका अपसाइड की तरफ आया, बायर्स में स्ट्रेंथ है, लेकिन जैसे इस लेवल के पास आया क्या हुआ, बायर्स यहाँ पे वीक हो गए यानी कमजोर हो गए। और जैसे ही बायर्स कमजोर हुए यहाँ पे क्या हुए, यहाँ पे आपके जो सेलर्स हैं वो एक्टिव हो गए और जैसे ही सेलर्स एक्टिव हुए उसके बाद प्राइस आपका गिरना स्टार्ट हो गया। उसके बाद इसका कॉन्सेप्ट क्या है, यहाँ पे प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गिर रहा था और जैसे ही यहाँ पे आया दो कैंडल ने सेम बॉटम बनाया, सेलर्स में कॉन्फिडेंस नहीं था और यहाँ पे उल्टा हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, सेलर्स आपके कमजोर हुए हैं और जैसे ही सेलर्स कमजोर हुए यहाँ पे क्या हो गया, बायर एक्टिव हो गया और जैसे ही बायर एक्टिव हुआ जबरदस्त ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ और प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकला। तो इसके पीछे का साइकोलॉजी है कि इस लेवल पे अगर डबल बॉटम बना मतलब सेलर्स कमजोर होते हुए दिखते हैं और डबल टॉप बना मतलब बायर्स कमजोर होते हुए दिखते हैं। यही चीज़ आपको आगे भी देखने को मिलेगा। मैं आपको यहाँ पे आगे भी बताता हूँ कि सेम टाइप ऑफ सिचुएशन हमें यहाँ पे आगे भी देखने को मिला। इस वाले पोर्शन पे आइए, अब यहाँ पे क्या है, लगभग आपका ये सेम टॉप बना है और सेम टॉप से पहले क्या होना चाहिए, प्राइस आपका अप ट्रेंड में होना चाहिए, उससे पहले प्राइस आपका अप ट्रेंड में कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है और ये आपका रेजिस्टेंस लेवल के पास होना चाहिए। और यहाँ पे अगर आप बात करें तो 18,000 और 18,100 दोनों आपका एक साइकोलॉजिकल लेवल है और रेजिस्टेंस के रूप में भी काम कर रहा था। उसके बाद यहाँ पे क्या हुआ, बायर्स का स्ट्रेंथ कम हुआ, सेलर्स एक्टिव हुए और प्राइस यहाँ से गिरना स्टार्ट हुआ, यानी यहाँ पे आपको सेल साइड की तरफ एंट्री लेना था, चाहे आप पुट ऑप्शंस बाई करो या फिर कॉल ऑप्शन सेल करो, जो भी आपके लिए सुटेबल है वहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हो। ये आपका एज एस एल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस यहाँ पे आप रख सकते हैं। देखिए प्राइस ऑल द वे गिरा और यहाँ पे इसने प्रीवियस सपोर्ट लेवल को हिट किया। उसके बाद प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया। अब यहाँ पे फोकस करना, यहाँ पे तीन कैंडल आपका सेम बॉटम बना है, मतलब यहाँ पे हम लोग पिछले एग्जाम्पल में देख रहे थे दो कैंडल था, लेकिन यहाँ पे तीन कैंडल सेम बॉटम बना है। और उसके बाद प्राइस ऊपर गया, फिर अगली बार ये चौथा कैंडल भी लगभग आपका सेम बॉटम का ही फॉर्मेशन कर दिया है। तो यहाँ पे लगातार चार कैंडल आपका सेम बॉटम का फॉर्मेशन कर रहा, मतलब इसके नीचे सेलर्स जाने को तैयार नहीं है, मतलब बिल्कुल भी सेलर्स इसके नीचे इंटरेस्टेड नहीं है। यहाँ पे आते ही सेलर्स का एकदम दम खत्म हो जाता है, सेलर्स एकदम बदहवास हो जाते हैं, उनको समझ में नहीं आता है कि यहाँ पे करे क्या, वो नीचे जाने के लिए तैयार नहीं होते। जैसे ही सेलर्स का दम निकलता है, कौन आते हैं, फिर बायर्स का यहाँ पे एंट्री होते हैं और बायर्स यहाँ पे एक्टिव होता है। उसके बाद देखिए आगे का सिचुएशन क्या कुछ हुआ है। फिर यहाँ से प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकल गया और ये तीन चार बॉटम जो भी बना, इसके बाद प्राइस आपका इस लेवल के करीब नहीं आया। और अगर हम इसके लोएस्ट पॉइंट को एसएल के रूप में यूज करते हैं तो ये कैंडल भी नीचे आया, लेकिन इसके लोएस्ट पॉइंट को टच नहीं किया, हमारा एसएल हिट नहीं हुआ। उसके बाद अगर हम यहाँ पे भी एंट्री लेते हैं तो उसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे देख सकते हैं अभी आपका 16,350 के करीब ट्रेड कर रहा है। यानी अगर हम इस लेवल से भी बात करें तो यहाँ से लगभग आपका 400 पॉइंट प्राइस ऊपर है और आपको यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट मिला होगा अगर आप फ्यूचर्स में ट्रेड लिए होंगे या फिर ऑप्शंस में भी ट्रेड लिए होंगे तो। और ये चीज़ हुआ है सेम एक्सपायरी में ज़्यादा टाइम नहीं लगाया है। और यही एग्जांपल आप बैंक निफ्टी में भी देख सकते हैं। निफ्टी का एग्जांपल हमने अच्छे तरीके से समझ लिया। अब यहाँ पे हम बैंक निफ्टी पे आते हैं और यहाँ पे भी हम इसके डेली चार्ट पे आ रहे हैं। बस आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, अब आपको देखना है क्या कुछ हो रहा है। यहाँ पे भी देखिए सेम टॉप का फॉर्मेशन हुआ है, इससे पहले क्या चाहिए, अप ट्रेंड चाहिए, अप ट्रेंड है, अप ट्रेंड के बाद सेम टॉप बना है और रेजिस्टेंस लेवल के पास बना है 38,800 के पास ये बना है। उसके बाद इसको एसएल के रूप में यूज करके यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे, प्राइस ऑल द वे आपका नीचे साइड की तरफ गिरा है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका ये सेम बॉटम का फॉर्मेशन किया है, लेकिन ये कहाँ पे किया, 35,200, जो कि आपका सपोर्ट के रूप में काम नहीं कर रहा। सपोर्ट इसके जस्ट नीचे था 35,000 के लेवल पे, मतलब यहाँ पे सेम बॉटम का फॉर्मेशन हुआ है, लेकिन ये सपोर्ट लेवल के पास फॉर्मेशन नहीं किया, मतलब इसको हम वहाँ पे इंपॉर्टेंस नहीं देंगे। ये इंपॉर्टेंस कब होता, अगर ये 35,000 के आसपास बनता तब इसका इंपॉर्टेंस होता, ये यहाँ पे इसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पे क्या कुछ हुआ, सेम बॉटम का फॉर्मेशन तो किया है, लेकिन इसके बाद भी आपका डाउन ट्रेंड कंटिन्यू है। तो यही चीज़ आपको देखना रहता है, इसलिए मैंने बोला है कि सेम टॉप का फॉर्मेशन हो तो रेजिस्टेंस लेवल के पास, सेम बॉटम का फॉर्मेशन हो तो सपोर्ट लेवल के पास। उसके बाद देखिए अगले दिन ही मार्केट आपका गैप डाउन लिया और उसके बाद प्राइस आपका नीचे ही गिरा। उसके बाद क्या कुछ हुआ, एक आपका यहाँ पे क्या बना है, सेम बॉटम का फॉर्मेशन हुआ है। और ये कौन सा लेवल है, ये लेवल है आपका 33,000 का लेवल, जहां पे आपका साइकोलॉजिकल लेवल भी है और ये आपका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के रूप में भी काम कर रहा है, इसलिए ये बॉटम आपका वैलिड बॉटम होगा और यहाँ से हम reversal की उम्मीद कर सकते हैं, जबकि यहाँ से हम reversal की उम्मीद नहीं करेंगे। तो ये भी चीज़ मैंने आपको बता दिया, इंप्लीमेंट कहाँ पे करना और कहाँ पे इंप्लीमेंट नहीं करना, ये भी चीज़ आपको आना चाहिए। हर एक जगह सेम बॉटम या सेम टॉप दिखे तो नहीं करना, उस लेवल पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल होना जरूरी है। अब इसके बाद क्या कुछ हुआ, इसके बाद प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकला और यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे और ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। प्राइस नीचे आया लेकिन एसएल हिट नहीं किया, उसके बाद प्राइस आपका all the way up side की तरफ निकला। यानी यहाँ पे अगर हम 33,600 के लेवल पे भी अगर हम यहाँ पे एंट्री लेते हैं, 600 से ऊपर है, 700 ही ले लीजिए, तो यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे 900 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखा है। यानी यहाँ पे हमें ज़बरदस्त प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है और लगभग आपका 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ट्रेडिंग सेशन में इसने आपका 900 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखा दिया। चाहे आप ऑप्शंस बाय करो, फ्यूचर्स बाय करो, हर एक में आपको प्रॉफिट होगा, क्योंकि ये सारा कुछ हुआ है सेम एक्सपायरी में, मई वाले एक्सपायरी मंथ में ये सारा कुछ काम हुआ है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे reversal को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब देखिए कितनी आसान तरीके से नेक्स्ट आई से भी आप सेम बॉटम और जब पहले बताया था सेम टॉप को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे कोई इंडिकेटर का भी इस्तेमाल नहीं करना, बस आपको अपना आंख खुला रखना, आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको चार्ट के अंदर गोता लगाने की जरूरत नहीं है, आप बाहर से ही आइडेंटिफाई कर सकते हो, बाहर से ही आप मछली पकड़ सकते हो, तालाब में कूदने की जरूरत भी नहीं है। अब यहाँ पे हम एक और स्टॉक्स का एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे हम ग्रासिम के डेली चार्ट पे आ रहे हैं। इसके जरिए आप स्टॉक्स में भी कर सकते हो, इंडाइसेस में भी कर सकते हो, मैंने आपको ऑलरेडी पहले ही बता दिया था। यहाँ पे देखिए सेम टॉप बना है और ये किसके आसपास बना है, लगभग ये आपका 2000 के आसपास ये आपका सेम टॉप बना है, जो कि आपका एक रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है और वहां से गिरावट शुरू किया है। यानी इस लेवल पे आते हमें क्या करना था, एंट्री लेना था सेल साइड की तरफ। इसके बाद देखिए प्राइस आपका ऑल द वे नीचे साइड की तरफ गिरा और उसके बाद जैसे ही गिरा यहाँ पे आपका सेम बॉटम का भी फॉर्मेशन कर दिया, कहाँ पे 1400 के लेवल पे, जो कि हमारा सपोर्ट के रूप में काम कर रहा था। और सपोर्ट के रूप में जो काम लेवल कर रहा था वहाँ पे डबल बॉटम का फॉर्मेशन किया है, मतलब दो कैंडल आपका सेम बॉटम का फॉर्मेशन किया है। इसका मतलब क्या है कि हमें यहाँ पे reversal देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे हमें reversal देखने को मिला था। तो यहाँ पे हम reversal को प्ले कर सकते हैं। यहाँ पे आप चाहो तो शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म जो भी बाई करना, यहाँ पे आप बाई साइड की तरफ जा सकते हो। और देखिए यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे लगभग आपका 400 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखा है। यानी यहाँ पे आप जो भी कुछ बाई करते हैं, चाहे ऑप्शंस बाई कर लो, फ्यूचर्स बाई कर लो, हर एक में आपको प्रॉफिट मिलता हुआ दिखता। और इतना वोलेटाइल मार्केट में भी हम इस स्ट्रेटजी के जरिए ट्रेड कर सकते हैं। और ये स्ट्रेटजी आपको बहुत कम जगह देखने को मिलेगा। ये मेरा पर्सनल स्ट्रेटजी जिसको हमने काफ़ी रिसर्च के बाद सर्च किया और इसको हमने काफ़ी बैक टेस्ट भी किया। इसलिए जो भी स्ट्रेटजी मैं आपको बताता हूँ, आपको नेक्स्ट डे से ही ट्रेड में मत कूद जाइए, उसको आप सबसे पहले बैक टेस्ट कीजिए। पैसा आपका लॉस होगा तो मुझे कोई फर्क पड़ेगा नहीं, आपको फर्क पड़ेगा। इसलिए सिर्फ मेरे कहने पे आप ट्रेड मत कीजिए, इसको बैक टेस्ट कीजिए, सारा कुछ ट्रेडिंग कीजिए। एटलीस्ट आप 1 से 2 महीने 3 महीने इसको पेपर ट्रेडिंग कीजिए, तब जाके अगर ये आपको सही लगता है और पेपर ट्रेडिंग में अगर ये सही साबित होता है तो फिर छोटे-छोटे अमाउंट से स्टार्ट कीजिए और उसके बाद आप यहाँ पे बड़े अमाउंट में एंट्री कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड जो भी कुछ डाउट या कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।